जय माता दी फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं Navratri special साबूदाने के वड़े। ये बाहर से क्रिस्पी होंगे, अंदर से सॉफ्ट होंगे और बिना तले बनेंगे। तो देर किस बात की है, चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज का एपिसोड और बनाते हैं वड़े। फ्रेंड्स, आज की Recipe की शुरुआत करने के लिए हम ले रहे हैं साबूदाना। इसे साबूदाना के अलावा tapioca और sago भी कहते हैं। तो हम ले रहे हैं आज की Recipe के लिए आधा कप साबूदाना। इस साबूदाने को मैंने पहले पानी से वॉश किया और इसे आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालकर मैंने भिगोया है करीब छः से आठ घंटे के लिए। तो आप देख सकते हैं कि ये एकदम फूल के दुगना हो गया है और एकदम सॉफ्ट भी हो चुका है। तो चलिए चेक करते हैं इसे। इस तरह से हम प्रेस करेंगे और देखेंगे, आप देख सकते हैं ये कितना सॉफ्ट हो चुका है। तो अब ये साबूदाना एकदम परफेक्ट है साबूदाना के वड़े या फिर किसी भी Recipe के लिए। वैसे मार्केट में कई तरह के साबूदाना अवेलेबल होते हैं, कोई जल्दी से फूल जाते हैं और कुछ थोड़ा सा टाइम लेते हैं। तो जब भी आप साबूदाना को धोएं तो उसे दो घंटे भिगोने के बाद चेक कर लें। अगर आपको लगता है कि साबूदाना परफेक्ट है तो इसे यूज़ कर लें, अदरवाइज़ इसे थोड़ा ज़्यादा टाइम के लिए रखें तब तक जब तक ये अच्छे से फूल ना जाए। तो अब हम लेंगे एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल जिसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे हमारा भीगा हुआ आधा कप साबूदाना और इसके साथ ही इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू मैश करके। वैसे मैं ले रही हूँ करीब छः से सात मीडियम साइज़ के आलू उबाल कर मैश करके। आप चाहें तो इन आलूओं को उबाल कर ग्रेट करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो इन आलूओं को ट्रांसफ़र कर लेंगे हम अपने साबूदाने के साथ इस बाउल में। में डालेंगे हम इसमें फलहारी नमक एज पर टेस्ट। हम डाल रहे हैं half teaspoon red chilli powder. आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं और अगर आप व्रत में लाल मिर्च नहीं खाते तो आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें। साथ ही डालेंगे दो हरी मिर्च बारीक काट के और हम डालेंगे इसमें फोर टू फाइव टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक अच्छे से फ्रेशनेस और फ्लेवर के लिए। और अब इन सब चीज़ों को अपने हाथ से कर लेंगे बहुत अच्छे से मिक्स। सो फ्रेंड्स, हमारे वड़ों का मिक्स बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वड़े बनाना। लेंगे हमारे इस वड़े के मिक्स का एक छोटा सा पोर्शन और इससे एकदम स्मूथ राउंड बॉल बना लेंगे छोटे से साइज की, इस तरह से। तो इसी तरह से बना लेंगे हम सारी बॉल्स। तो आप देख सकते हैं हमने बॉल्स बना के रेडी कर लिए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अब वड़े। सो फ्रेंड्स, हम बनाएंगे साबूदाने वड़े इस आपे पैन में, क्योंकि हम बिना फ्राई करे बना रहे हैं। आप चाहें तो उसे शैलो फ्राई या डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो अब हम एक एक ड्रॉप ऑयल डाल लेंगे सारी कैविटीज़ में इस आपे पैन की, ताकि हमारे जो वड़े हैं वो चिपके नहीं। और इस ऑयल को कर लेंगे अच्छी तरह से ब्रश और इसमें रख लेते हैं हमारे वड़े।
तो हमने इसे कवर कर लिया है और इसे पकाएंगे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर करीब तीन से चार मिनट तक एक साइड से, ताकि ये बाहर से क्रिस्प हो जाए और साबूदाना भी प्रॉपरली अंदर से कुक हो जाए। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आज हम इसे बहुत ही कम ऑयल में पका रहे हैं और अगर आप फ्लेम को कम रखेंगे तो धीरे-धीरे ये पक के क्रिस्प होगा, अदरवाइज़ ये जल सकता है। सो फ्रेंड्स, करीब तीन से चार मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं हमारे वड़ों को। तो इसे कर लेते हैं फ्लिप चेक करने के लिए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा ब्राउन कलर आ गया है हमारे वड़ों पर। तो ये बहुत अच्छी तरह से क्रिस्प हो चुके हैं। तो एक एक करके हम सारे वड़ों को कर लेते हैं फ्लिप। फ्लिप कर लिया है हमने। तो अब हर कैविटी में एक एक ड्रॉप ऑयल डाल लेंगे ताकि अच्छे से पके। तो कवर कर लिया इसे और इसे भी हम इस साइड से कुक करेंगे करीब तीन से चार मिनट तक, ताकि इस साइड से भी बहुत अच्छी तरह से ये क्रिस्प हो जाए। तो करीब तीन से चार मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं इसे फ्लिप करके। और वाह, आप देख सकते हैं कि इसमें कितना अच्छा सा ब्राउन कलर आया है और ये अब रेडी हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे गर्मा गर्म साबूदाने वड़े रेडी हैं सर्व करने के लिए और आज मैं इसे सर्व कर रही हूँ दही के साथ। आप इसे हरे धनिए की चटनी या फिर टमाटर की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो जैसे भी हो ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये कम ऑयल में बने हैं और ये बहुत ही ज़्यादा tasty और डिलीशियस हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस Recipe को और ये Recipe कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगी आपसे। Till then, good bye.